तो नमस्कार दोस्तों, DC Mobile Solution में आपका इक वाफिट से बहुत-बहुत स्वागत है और यहां पे iPhone का बहुत-बड़ा मसला था कि iPhone के जो disabled phone थे यानि कि 15 प्लस वर्जन थे उनके तो उनको हम बाइपास नहीं कर पा रहे थे ठीक है तो यहां पे unlock tool में वो update आच चुका है और आप easily जो आपके disabled phone है वो आप easily कर पाऊगे जो 15 प्लस वर्जन है उनको आप latest file से flash करने के बाद उसका पास code निकाल पाऊगे disabled phone को unlock कर पाऊगे ठीक है तो यह update आया है कल मैं आपको इसकी website खोल के दिखा दूँ या फिर माट भी फोरम पे चरक करते हैं ठीक है तो यह है update इसका यह version लिखा हुआ है और यहां पे लिखा हुआ है boot device RAM disk iOS 15 for Windows iPhone SE 6S 6SP 7 7P 8X तक जो है आप easily इसको कर सकते हैं करने का तरीका क्या है वो मैं वीडियो का link आपको description में दे दूँगा आप जाके easily वहां से देख सकते हैं मेरे पास अभी कोई phone नहीं नहीं तो मैं आपको live अभी करके आपको दिखा देता ठीक है यह update दोस्तों आपको rate भी अच्छा मिलेगा support भी ठीक मिलेगा ठीक है तो यहां पर यह update बहुत दिन से क्योंकि बहुत सारे टूल थे आइप यू था और भी कैई टूल थे तो उनसे यह करा जा रहा था उनसे चार सोड़ा मेंगा पड़ा था यहां पर आप इजली जो है आपको ले लेना चाहिए क्योंकि अनलोग टूल में अपडेट लगाता रहा रहे हैं बहुत जबस्त है आईपोन को ही नहीं आप इसमें वीवो और भी आप मिड़ा टैक कॉलकॉम के जो भी सैट है लगबग इस से ज्यादा support जो है मेरे साब से किसी भी टूल में नहीं है पॉनलोग टूल ले लेना चाहिए ठीक है थोड़ा सा महेंगा पड़ता है लेकिन काम्याब टूल है तो दोस्तों यही ता वीडियो में अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करना ठीक है तो फिर मिल करना चैनल